Welcome back to everyone, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हमारा advance mehndi class day 10 है। तो आज की वीडियो बहुत ही अच्छी बनाने जा रहा हूँ, सो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, don't skip everybody, okay good everyone. तो देखो मैंने एक वीडियो डाली थी अभी, आई थिंक शायद डे सिक्स, डे सेवन में पीकॉक वाली डाली थी एक। तो देखो पीकॉक बनाने के तो बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे रिजल्ट होते हैं, मतलब अलग-अलग शेप्स होते हैं। बट मैं जो आज सिखाने जा रहा हूँ ना वो एडवांस है। एडवांस मीन्स कि पीकॉक को हम लोग ब्राइडल में कैसे ऐड कर, करना चाहिए और कैसे कहाँ पर क्या बनाना चाहिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें आज क्लियर होने वाली हैं, सब लोग मज़ा आने वाला है वीडियो में, पूरा देखना। और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनाने जा रहा हूँ जो एडवांस है और आने अपकमिंग डिज़ाइन से, मतलब अभी जो फ्यूचर में जो आने वाले अपडेट्स हैं ये सारे एडवांस हैं। तो देखो सबसे मेन चीज़ क्या है, हम सबसे पहले एक पीकॉक का शेप बनाते हैं। मैंने देखो पहले जो आपको बताए थे वो था थोड़ा सा लेफ्ट साइड देखता हुआ था, अब ये हमारा राइट साइड देखता, देख, देखने वाला फेस बना रहा हूँ और वो भी डबल शेड में। तो देखो पीकॉक तो मैं सही बताऊं आपको, आप इसको टेढ़ा बना दो, इनकी किसी की चोंच लंबी कर दो, किसी के, अ, पंख बहुत लंबे टेढ़े बना दो, कुछ भी बना सकते हो। तो हर तरीके के एक अलग-अलग लेवल के अगर पीकॉक की बनाने बैठूँ मैं तो बहुत सारे डिज़ाइन बना सकता हूँ, मतलब 50 क्लास पीकॉक की ही बन सकती हैं, बट कोई फ़ायदा नहीं है उनसे। सबसे मेन चीज़ यही है कि हम लोग क्या बना रहे हैं उन पे पूरा कॉन्फिडेंस और फोकस करना पड़ेगा। तो देखिए अभी मैंने क्या बनाया, सबसे पहले डॉट किया, फिर उसके ऊपर मैंने लाइनिंग की। लेकिन एक चीज़ बताता हूँ, डॉट बनाने से एक चीज़ का फ़ायदा हो जाता है। क्या फ़ायदा है उससे, जो हमारा डिज़ाइन है ना वो परफेक्ट तरीके से लगता है, क्योंकि अगर कहीं मिस्टेक होगी तो हम उससे फिंगर से अपना क्लीन करके दोबारा से उसको अप्लाई कर सकते हैं। अब देखो जैसे पहले मैंने डॉट किया, उसके बाद में डॉट के ऊपर से मैं ये लाइनिंग बना रहा हूँ। नीचे से क्यों नहीं बना रहा, क्योंकि नीचे एक और लाइनिंग आएगी। ये आपने बहुत सारे ब्राइडल्स में ये सा-, ये वाले डिज़ाइन देखे होंगे, सबके अलग-अलग तरीके होते हैं, सबका बनाने का अलग स्टाइल है। बट मैं जो सिखा रहा हूँ वो एकदम बेसिक तरीका है। मैं इसमें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट ऐसा कोई चीज़ नहीं करूँगा जो आप लोगों को दिक्कत आए बनाने में। बहुत सिंपल तरीके से ही समझाऊँगा मैं। अब देखिए मैंने कितनी 3 लाइनिंग खींची ना उसके ऊपर में अब देखो बेसिक डिज़ाइन बना देता हूँ। और हाँ बेसिक तो आप लोगों को बनाना खैर आ गया होगा, क्योंकि अब तो काफ़ी लोग अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने लगे, आप लोग मैंने देखा है बहुत अच्छी वीडियोस मतलब मेहंदीज लगाने लगे। तो देखो बेसिक को चलो पहले फटाफट बेसिक बना देता हूँ, उसके बाद में हाँ, एक चीज़ और आप लोगों के लिए मैं बताना चाहता हूँ, ये हमारी जो थर्टी क्लासेस हैं ना, थर्टी क्लासेस ये सारे एडवांस होंगी, लेकिन अभी क्या छोटी छोटी टिक्स ट्रिप्स ट्रिक्स दे रहा हूँ मैं आप लोगों को। लेकिन अब जैसे जैसे डे टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन जैसे हमारा लेवल बढ़ेगा तो जितने भी इसमें सब में थ्री डी अटैच ज़रूर आएगा, कुछ आए या ना आए थ्री डी अटैच सब में ज़रूर आएगा, क्योंकि ये हमारा एडवांस थर्टी क्लासेज है, थ्री डी में ज़्यादा कन्वर्ट रहेगा। अगर हम चेक भी बनाएंगे तो थ्री डी टाइप, उसमें कुछ फ्लावर्स बनाएंगे तो भी थ्री डी टाइप, मतलब ज़्यादातर थ्री डी थ्री डी बनाएंगे, क्योंकि आजकल इसी का ज़माना रह गया। वो पहले कहाँ पीकॉक, अम्बी फेस पता नहीं क्या क्या बनाते, वो तो कोई बनवाता ही नहीं है भैया। लगाने बैठ जाओ तो एक ही चीज़ बोलते क्या लगा रहे हो भैया, उन्नीस सौ नब्बे वाला डिजाइन बताओ, इतनी तो एज भी नहीं है हमारी, क्या बताएं, बट कोई दिक्कत नहीं। सो प्लीज़ जिस तरीके से मैं ये लीफ वगैरह बना रहा हूँ, प्लीज़ आप कॉपी ही करिए, इस तरीके से बनाइए, बहुत धीरे धीरे शांति से प्यार से बनाइए, ठीक, और अपना पूरा कॉन्फिडेंस लगा दीजिए। और जब कॉन्फिडेंस लगेगा बस ठीक है। मैंने अच्छा मैंने एक चीज़ नोटिस की है, मैंने एक आ, मैं कल एक वीडियो देख रहा था यूट्यूब पर, तो एक मेहंदी आर्टिस्ट वीडियो क्लासेस दे रहे थे, हैं, तो मैंने उन्होंने मैं एक बड़ी कॉन काटी और उसने दो मिनट की तीन मिनट की वीडियो बना दी, उसमें पाँच मिलियन व्यूज़ थे। मैंने कहा यार इससे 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 बढ़िया, और मेहंदी दो पैसे की नहीं, तो मैं सभी कभी कभी कहता हूँ यार हम ही बेकार है, इसका मतलब इतनी मेहनत कर करके इतनी इतनी अच्छी वीडियोस बना रहे हैं, बट होता ना, देखो बस मैं कुछ नहीं बोलूँगा। सबसे बड़ी चीज़ है कि प्लीज़ आप मन लगा के सीखिए, क्योंकि देखो अगर एक सब्सक्राइबर है उसमें ही साला खुश रहेंगे हम, तो दो हों तो भी खुश है, पचास हज़ार है तो भी बहुत खुश है, क्या चाहिए और। बंदा आठ आठ दस दस साल से मेहनत करके तीस हज़ार सब्सक्राइब नहीं करता, मेरे फिफ्टी फोर के सब्सक्राइबर्स हैं, बहुत है, थैंक यू यूट्यूब के लिए उसे ना। तो ये बातें नहीं करेंगे, सबसे पहले हम डिज़ाइन पे पूरा कॉन्फिडेंस देंगे। अब देखो कितना प्यारा डिज़ाइन लग रहा है। मैंने पहले पिकॉक बनाया, पिकॉक की अभी कंप्लीट नहीं किया है ना, पिकॉक की शेप बनाए हैं, और उसके बाद में अब मैं ऊपर देखो ये लीव्स बना रहा हूँ, फ्लावर्स में अटैच कर रहा हूँ। तो ये वाले डिज़ाइन प्लीज़ जिस तरीके से मैं बना रहा हूँ ना, ये हाई लेवल के डिज़ाइन है, जो आप लोग चाहे तो इनको कैसे भी यूज कर सकते हो। और हाँ एक चीज़ और बता रहा हूँ कि जैसे मैंने पीकॉक बनाया है, अगर आप चाहो तो पीकॉक की जगह इसमें three D three D cancel करके चेक बना सकते हो। तो क्योंकि जो हम, हमारे जो भाई बंद हैं, पाकिस्तानी लोग हैं, मुस्लिम्स, तो वो पीकॉक नहीं बनाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, तो वो आप इसकी जगह चेक बना सकते हो, ठीक है। क्योंकि मेरे बहुत सारे व्यूवर्स हैं जो पाकिस्तान से हैं, तो काफ़ी कमेंट्स भी आते हैं, तो thank you so much for watching this video everyone. And अगर आप लोगों को पीकॉक पसंद नहीं आया आ रहा हो तो यहाँ की जगह आप लाइनिंग करके और इसमें चेक भर सकते हैं, ठीक है। और अगर पीकॉक नहीं बना तो इसकी जगह इसका मुंह थोड़ा टेढ़ा करके बतख बना दो, वर्ड्स बना दो, इसके अंदर कुछ भी बना सकते हो, बाकी कोई दिक्कत नहीं। उसकी भी वीडियोस आएंगी, पाकिस्तानी वीडियोस भी आएंगी, बंगाली वीडियोस भी आएंगी, और एक वीडियो तो बहुत जल्दी आने वाली है, उसका नाम है डोरेमोन।
बहुत लड़के कमेंट्स करती है, मेरा सर खा रखा है उसने, बट उसकी वीडियो इतनी अच्छी से बनाऊंगा बहुत जल्दी, क्योंकि इतनी कमेंट्स मैंने पहले ही किसी को नहीं देखा जितना उसने मुझे कमेंट्स किए हैं। जो भी है यार बनाऊंगा, चिंता मत करो। देखो स्पेशल मैंने आपको लाइव बोला है वीडियो बनाते टाइम, ठीक है। डोरेमोन की वीडियो बहुत जल्दी आएगी, आज कमेंट्स मत करना। <laughs> बट इस चीज़ का कर देना आज की वीडियो कैसी लगी, ठीक है। तो अब मैंने देखो आधा आधा एक एक घंटे की वीडियो नहीं बनाता हूँ, बट छोटी छोटी ट्रिक्स बनाऊंगा, उससे क्या आप लोगों को I think, अ, जल्दी समझ आ जाएगा। देखो मेहंदी मेरी थोड़ी सी पतली है, देखो यहाँ से बह रही है, अरे यार गड़बड़ हो गई, एक मिनट, चलो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप लोग थोड़ी पतली मेहंदी कम चलाएं क्योंकि मेरी कल की मेहंदी है ये, ठीक है। तो आप इस तरीके से बहुत आसानी से बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही बेसिक और सिंपल डिज़ाइन है। और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं आप लोगों को क्या सीखना है। अब एक तारीख से देखो मेहंदी का सीज़न स्टार्ट होने जा रहा है हमारा, तो वीडियोस बहुत थोड़ी लेट आएंगी क्योंकि पाँच पाँच छः छः दिन बिल्कुल भी फुर्सत नहीं है। तो मैं सोच रहा हूँ दो चार वीडियो एक्स्ट्रा बना लूँ ताकि आप लोगों के लिए अपडेट, अपडेट, अ, अपलोड कर दूँगा। अगर नहीं मिला तो फिर ब्लॉग्स आएंगे, उसमें आप लोगों को लाइव सिखाता रहूँगा, एवरी डेज कुछ ना कुछ नया आता रहेगा, क्योंकि ब्लॉग्स में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आप लोगों को। ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से इसकी शेडिंग करना सीख जाइए। लाइनिंग जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ ऐसे ऊपर की तरफ से डार्क लाइट ऐसे बना दीजिए। तो गाइज मैं बस एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ, थर्टी क्लासेस तो हमारी थ्री डी चलेंगी चलेंगी, लेकिन उसके बाद में, अ, एक पंद्रह क्लासेस मोर एडवांस होंगे, वो एक क्लास थर्टी मिनट्स की आएगी, एवरी डे थर्टी मिनट्स की आएगी। उसमें क्या होगा मैं बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा, पहले हमारी थ्री डी क्लासेस कंप्लीट होने के बाद ही थर्टी क्लासेस मैं आप लोगों को बताऊँ, ओ पंद्रह क्लासेस दूंगा, क्योंकि एक हमारी होगी फोर्टी सेवन अरबिक क्लासेस होगी पंद्रह, उसके बाद में ये हमारी थ्री डी थर्टी क्लासेस, उसके बाद में फिर पंद्रह क्लासेस दूसरी, फिर चलेंगे देखते क्या होता है आगे, जो इन फ्यूचर में अपडेट होगा फिर उसकी वीडियोस आती ही रहेंगी, नई एक से बढ़कर एक। तो अब, अब देखो एक चीज़ बताता हूँ मैं आप लोगों को, ये जो फिलिंग करने का तरीका है ना, प्लीज़ इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना आप लोगों को, क्योंकि ये सबसे पहले हमें आउटलाइनिंग करनी है, उसके बाद में ही फिर हमें इसको भरना है। अब मैं चाहूँ तो इसमें शेडिंग भी कर सकता हूँ, जो हमारी जो जगह दिख रही है, बट नहीं करेंगे शेडिंग क्योंकि वो थोड़ा सा घचर पचर हो जाएगा। घचर पचर समझते हो ना, हाँ समझ गए, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अभी देखो हमारा ये डिज़ाइन इतना कंप्लीट हो चुका है। और प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके आप लोग ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को क्या सीखना है। लेग्स की भी वीडियोस आएगी लेकिन ब्लॉग में आएंगी वो, अभी ऐसे लाइव नहीं बता सकता मैं, ब्लॉग्स आएंगे तब मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ एवरीडे कुछ ना कुछ नया आता ही रहेगा। और जो भी सीखना है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। सो प्लीज़ I hope ये थ्री डी डिज़ाइंस आप लोगों को ज़रूर पसंद आ रहे होंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कि आप लोग जल्दी से जल्दी अच्छी मेहंदी लगाना सीखें। I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही होगी। और अगर मन करे तो सब्सक्राइब कर देना, वरना कोई दिक्कत नहीं, <laughs> हम तो इतने में ही खुश है, ठीक है। So thank you so much everyone, I hope मिलते हैं टुमारो कुछ नया लेके। ओके।